पर उसके बदले मुझे भी कुछ चाहिए होगा।
क्या?
वही जो महेश को मिलता है हर रात।
क्या बकवास कर रहे हो?
तो दोस्तों आज हम जानेंगे kooku की web series Chuppi Nazar episode 3 के story के बारे में। एपिसोड 1 और 2 की story हमने ऑलरेडी एक्सप्लेन की है, आप जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। एपिसोड 2 के एंडिंग में हमने देखा कि मिंडी अपने पति चमन के साथ मजे करते हुए चुपके से वेबकैम लगाकर वीडियो बना लेती है और उसे छुपी नजर डॉट कॉम में डाल देती है। अब एपिसोड 3 में दिखाया गया है मिंडी सुबह वेबसाइट ओपन करके देखती है तो उसे 2 मिलियन व्यूज एक ही दिन में बढ़े हुए दिखते हैं। तो मिंडी बहुत खुश हो जाती है कि एक दिन में 2 मिलियन व्यूज आ गए, इसका मतलब मेरा वीडियो लोगों को बहुत पसंद आ रहा है और मुझे कुछ नया ट्राई करना होगा जिससे मुझे और भी ज्यादा व्यूज आए। इसलिए मिंडी चमन से कहती है कि आज हम बॉन्डेज वाली स्टाइल में मजे करते हैं, जिसमें कि पार्टनर को रस्सी से बांधकर उसके साथ कांड किया जाता है। चमन भी खुश होकर अपने आप को पलंग पर मिंडी से बंधवा लेता है और मिंडी चुपके से कैमरा लगाकर चमन के ऊपर चढ़ जाती है, पर कांड शुरू होने से पहले ही जोर जोर से डोरबेल बजती है। तो चमन गेम अधूरा छोड़कर डोर ओपन करने जाता है तो उसका बचपन का दोस्त वरुण कनाडा से मुंबई आया होता है। वो चमन से कहता है तूने शादी की और बुलाया तक नहीं। तो चमन कहता है तू कनाडा से इतने दूर कैसे आता। तो उसका दोस्त कहता है एक बार बुलाकर तो देखना था, मैं जहन्नुम में से उठकर आ जाता, चल अब जल्दी से भाभी से मिला। फिर चमन मिंडी को बुलाकर वरुण से मिलवाता है। वरुण मिंडी को देखकर कहता है यार चमन तू तो बहुत लकी है, इतनी खूबसूरत लड़की जो तुझे मिली। तो चमन कहता है सब नसीब का खेल है। फिर चमन मिंडी से कहता है तुम वरुण के लिए ड्रिंक लेकर आओ, तब तक मैं डिनर ऑर्डर करके आता हूँ। फिर मिंडी ओल्ड मंक का खंबा लेकर आती है और वरुण के लिए पैक बनाती है। वरुण पैक पीते हुए मिंडी को गंदी नजर से देखता है और कहता है एक पैक तुम भी बना लो ना भाभी। तो मिंडी कहती है चमन आएगा तुम्हें कंपनी देने के लिए। तो वरुण कहता है पर मैं तो आपकी कंपनी लेने आया हूँ भाभी, और मिंडी को छूता है। तो मिंडी उस पर गुस्सा हो जाती है कि ये क्या बदतमीजी कर रहे हो तुम। तो वरुण कहता है सब पता है मुझे छुपी नजर वेबसाइट के बारे में, वहां तो बहुत गर्मी दिखाती हो तुम। ये सुनकर मिंडी शॉक हो जाती है और कहती है तुम्हें कैसे पता, वेबसाइट पर तो चेहरा नहीं दिखाया जाता। तो वरुण कहता है बदन तो दिखाया जाता है ना, तुम्हारे हाथों पर जो तिल है वो वीडियो में दिखाई देती है, और चमन के बेडरूम में जो लैंप लगा है ना जो वीडियो में दिखाई देता है वो मैंने ही उसे बर्थडे गिफ्ट दिया था, जो कि हैंडमेड है, जो कहीं पर भी नहीं मिलता। तो मिंडी कहती है इस बारे में तुम चमन को मत बताना। तो वरुण कहता है नहीं बताऊंगा, पर उसके लिए मैं कुछ लूंगा। तो मिंडी कहती है क्या लोगे। तो वरुण कहता है वही जो चमन हर रात लेता है। तो मिंडी मान जाती है और कहती है रात में चमन को कुछ दिखाई नहीं देता, तुम रात में हमारे कमरे में आ जाना। जैसा कि आपको पता है कि चमन को रात में दिखाई नहीं देने वाली बीमारी होती है। फिर वरुण रात में मिंडी के कमरे में जाता है तो मिंडी चमन को कुर्सी पर बांधकर उसके साथ मजे कर रही होती है। उसी वक्त वरुण आ जाता है और सामने से मिंडी के साथ कांड करता है।
मिंडी एक साथ दोनों के मजे लेती है। फिर दूसरे दिन चमन कनाडा चला जाता है और जाते जाते कहता है, बहुत मजा आया भाभी के साथ रात में, मेरा मतलब तुम दोनों के साथ रात में। तो चमन कहता है, पर हमने तो कुछ भी टाइम साथ में ठीक से नहीं बिताया। तो वरुण कहता है, जो भी बिताया बड़ा मजेदार बिताया, मैं अगली बार फिर आऊंगा। ऐसा कहकर वो चले जाता है। फिर मिंडी अकेले बैठकर सोचती है, ये तो बहुत अच्छा हो गया, एक साथ दोनों का मजा भी मिला और वीडियो भी बन गया। मैंने वेबकैम लगाकर इन दोनों के साथ मजे करते हुए पूरा वीडियो बना लिया, अब ये वीडियो तो वायरल हो जाएगा। और मिंडी उस वीडियो को अपलोड कर देती है। तो कुछ ही देर में उस वीडियो को 5 मिलियन व्यूज आ जाते हैं। मिंडी बहुत खुश हो जाती है और सोचती है ऐसे ही वीडियो चलते रहे तो नोटों की बारिश होने लगेगी। मुझे और भी नए नए कांड करने के स्टाइल के बारे में सोचना होगा जिससे लोगों को देखने में और भी मजा आ सके। पर उसी वक्त डोरबेल बजती है और एक लड़की आती है जिसका नाम रम्या होता है। रम्या कहती है, मैं चमन की बुआ की लड़की हूँ और एक महीने के लिए यहीं पर आप दोनों के साथ रहूंगी। ये सुनकर मिंडी का मूड ऑफ हो जाता है और वो सोचती है कि इसने तो सारा प्लान चौपट कर दिया। उसी वक्त राम्या मिंडी के कमरे में आती है और कहती है, मेरे कमरे के बाथरूम का पानी नहीं आ रहा है, क्या मैं आपका बाथरूम यूज कर सकती हूँ? तो मिंडी उससे कहती है, हाँ कर लो। तो राम्या मिंडी के सामने ही कपड़े उतार लेती है और उसकी हॉट बॉडी देखकर मिंडी मदहोश हो जाती है। तो राम्या कहती है, भाभी आपको मेरा फिगर पसंद आया क्या? वैसे आपका फिगर भी लाजवाब है। और ये सुनकर मिंडी के अंदर कुछ होने लग जाता है। और इसी के साथ एपिसोड 3 खत्म हो जाता है। अब एपिसोड 4 में क्या दिखाया जाएगा हम जल्द ही जानेंगे। तो दोस्तों कैसे लगी आपको chuppi nazar episode 3 की स्टोरी? अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे ही स्टोरीज आपके लिए एक्सप्लेन करते रहे। धन्यवाद।